Hello, welcome all of you. आपके पार्ट थ्री कंप्लीट हो गए हैं rational number के। अब इस क्वेश्चन, इस वीडियो में हम क्वेश्चन फाइव एक्सप्लेन करेंगे। तो क्वेश्चन फाइव में बोला गया है आपको नेम देना है इनके कि कौन-कौन सी प्रॉपर्टी है ये बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट लिखा है minus four upon five into one equals to one into minus four upon five, okay, equals to क्या आ रहा है माइनस फोर अपॉन फाइव। तो हम इसको देखते हैं कि इसके प्लेस में मैं ए रखूँ इंटू वन इक्वल्स टू हो रहा वन इंटू ए। तो ऐसे rational number जिसमें वन का मल्टीप्लाई किया जाता है, किसका मल्टीप्लाई किया जाता है, वन का, तो उसको हम क्या बोलते हैं, one is the multiplicative identity. इसका नाम क्या है, one is the multiplicative identity. किसी भी नंबर्स में या rational number में वन का मल्टीप्लाई किया जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। ओके, फिर बी वाला देख लेते हैं, minus thirteen upon seventeen into minus two upon seven equals to minus two upon seven into minus thirteen upon seven. अब इसको कंपेयर करूँ मैं कि minus thirteen upon seventeen A into B equals to हो रहा है B into A, minus two upon seven पहले आ रहा है ये वाला और ये पीछे जा रहा है। तो ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी थी हमने फर्स्ट क्वेश्चन में देखी थी कि जिसके प्लेस चेंज होते हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। फर्स्ट वाला आप सेकंड पे लिखो या सेकंड वाला आप फर्स्ट पे लिखो, वो क्या होता है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। ओके, ये हो गया। सी वाला देख लेते हैं, minus two upon nineteen into twenty nine upon minus nineteen equal to हो रहा है वन। तो यहाँ लिखा minus nineteen upon twenty nine into ये ट्वेंटी नाइन है, डेनोमिनेटर ही ऊपर गया और ये न्यूमरेटर यहाँ पे आया, तो नाइनटीन से नाइनटीन कैंसिल, ट्वेंटी नाइन से ट्वेंटी नाइन कैंसिल, कितना आंसर आया वन। ऐसी कौन सी वो होती है कि जिसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालते हैं उल्टा उसी डिजिट को, तो क्या आंसर आता है वन। ओके, तो ये क्या हो गया मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स प्रॉपर्टीज का नाम। ओके, क्वेश्चन सिक्स देख लेते हैं। Multiply six upon thirteen by the reciprocal of minus seven upon sixteen. Six by thirteen को माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन के रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो जो क्वेश्चन में बोला है वही करेंगे हम, ठीक है। तो पहले लिख लेते हैं multiply six, solve according to question. Okay, six upon thirteen by the reciprocal of minus seven sixty, minus seven divided sixteen, तो इसको हम reciprocal of minus seven upon sixteen से मल्टीप्लाई कर देंगे। Any doubt here? Six upon thirteen. अब रेसिप्रोकल जैसा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता है ऐसा ही रेसिप्रोकल होता है। रेसिप्रोकल क्या होता है, उल्टा होता है। ओके, तो हम रेसिप्रोकल निकालते हैं। माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, सिक्सटीन अपॉन Minus seven. Any doubt? ठीक है, अब sixteen O sorry six upon thirteen into sixteen upon seventeen के बिटवीन कौन सा साइन है? इंटू का। तो हम क्या करेंगे, दो अपॉन वाले नंबर्स के बिटवीन मल्टीप्लाई का साइन आता तो ऊपर का ऊपर मल्टीप्लाई, नीचे का नीचे मल्टीप्लाई। सिक्सटीन का सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे और थर्टीन का माइनस सेवन में कर देंगे। ओके, तो सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन कितना आएगा? नाइन्टी सिक्स और थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन। ये हो गया आपका।